मेरी घरवाली के दोड़े पड़ते थे 45 साल से, वो आज 80 परसेंट ठीक हैं, तो ऐसा मेहंत जी ने क्या गिया? मेहंत जी ना हाथ रख्या, शाम जल दिया, शाम जल के दोड़ा अच्छी परसेंट किया? मेरे सभी लोग भूत प्यादा से मेरी पत्नी परिशान रहती थी, जबसे हम जुड़े हैं, जबसे ऐसी कोई समस्य हमारे लिए नहीं है, और हमारी पत्नी लगातर मतलब शही रह रही हैं अब पहले, बहुत सारे शेयानों को दिखा चुके थे हम, कभी कोई फायदा हुआ न आप सभी से आम बगतों का चमतकारी मनोना धाम में हारदिक अगनंदन है, और जैसे की लगातार हम मनोना धाम की महमा का गुरगान करा रहे हैं, मनोना धाम के लाइव चमतकार आप तक पहुचा रहे हैं, मनोना धाम दुनिया का एक मात्र चमतकारी धाम बन चुका है, यहा यह बक्त आये हुए हैं पैदल यात्रा करके आए हापुर से जानते हैं इनके मन में कैसे बाओ आया और कैसे कैसे यह मनोना धाम तक पहुंचे कैसे इनको मनोना धाम की जानकारी मिली जैसरी शाम भीया जैसरी शाम पहले जानना चाहूंगा मनोना धाम की जानकारी कैसे मिली YouTube के मातधम से आप मनवना धाम तक आए हो तो यह बाव आपके मन में कैसे आया यहा का चमतकार देख देख देखेए तीन बार पहले आचुके हो अब की बार तुम पैदल यात्रा करके आयो चारो भाई पांच दिन में आप पहुंचे हो तो कैसा लग रहा है मनोना धाम से जुड़े हुए हो मनोना धाम में आ रहे हो लगातार आपकी आस्था बनी हुए आपका विश्वास बना हुए तो क्या चमतकार हुआ आपके साथ एक सबसे बड़ा है कि मेरी घरवाली के दोड़े पढ़ते थे 45 साल से अच्छा हुआ आज 80 परसेंट थीक है तो ऐसा मेंत जी ने क्या गिया मेंत जी ना हाथ रख्या शाम जल दिया शाम जल के दोवारा 80 परसेंट जैसे कि हम अपनी चमतकारी सी वीडियो के माध्यम से दिखाते हैं हमारे महिंधरि उमेंद चोहां जी चमतकारी शाम जल देते हैं और 2 एक ना कोई लाइव वगॉग में मानो जाता हो में जो कि कलियुक के अवतारी सिद्ध हो रहे है यह आपकी आस्ता है ऐसे ही लाखो वक्तों की भीता है तो आप क्या दोगे भीया और सब को इदर संकरने के सब को उधार हो आप यहां आते हो हापुर से चलके जो है सेकड़ किलो मेटर दूर है यहां पूर यहां से तो आप महनजी से मिलते हो कैसा लगता है महनजी से अब अब बहुता है इनका दोरे पढ़ते थे यह बिल्कुल पढ़ता था और मुझे आज 60% आराम है तो आपको कब से पढ़ते थे मुझे करीब 16-17 साल की उम्र से आपको दोड़े पढ़ते थे आज आपकी लगवाग ऐस पच्पन एर्स हो एकम से तो अब बिल्कुल है तो अभी मलब 70% आराम है आपको बिल्कुल 70% आराम है तो क्या किया महनजी ने ऐसा है महनजी का आसिरवाद और जल ही फरवे है केवल स्याम जल जो दिया जाता है चमतकारी है व्यर्व करच महनजी का नाम ले करा दो और महनजी का आसिरवाद और जल ले लो सब कुछ पार है बिल्कुल जीवन कभिना पार है पारत ब्युक्त खेंद हो जाएक लुग तो सबसे पहले जानना चाहूंगा, कितनी बार मनोना धाम आ चुपे हो? मैं लगवा 10-15 बार से जाड़ा मनोना धाम, 15 बार आ चुपा हो लगवा लगातार आप मनोना धाम से जुड़े हुए हो, पूर्ड विश्वास के साथ महनजी महराज पर महनजी महराज के हाथ रखने के चमतकार पर पूरी तरह से विश्वास है आपको तो जानना चाहूंगा यहां तरह तरह के भगत आते हैं और तरह तरह की समश्याएं लेके आते हैं कैंसर जैसे पीडित लोग हाथ रखने मात से ठीक हो जाते हैं आप क्या स्वमश्या लेके आए थे और क्या चमतकार है आपके साथ मेरे साथ काफी समतकार हैं पहले चमतकार तो यह कि घर मेरे सभी लोग भूत पयादा से मेरी पतनी परिशान रहती थी अच्छा जब से जासे हम जुड़े हैं आप से ऐसी कुई समय हमारे लिए नहीं हैं और हमारी पत्नी लगातर मतरव रही एप पहले बहुत सारे शियानों को दिखा चुके थे हम कभी कोई फायदा हुआ नहीं था तो कितने समय से पर है साथ सहोगा है। कि वहां लगातार चमतकारी वीडियो दिखा रहे हैं महनजी माराज हम लगातार चमतकारी वीडियो दिखा रहा हैं मनोना धाम से तो आपके साथ भी लाइब चमतकार है, क्या कहना चाहूंगे महन जी की विशाय में? महन जी से हमारे लिए बहुत ज़्यादा लाव है, महन जी समझे लो हाथ रगना वह विशाय में? क्या आपको अप्रणा है, खज़ ज़्यादा है, तो यहां आपको पूरी तरह से लाभ मिला, ठीक हो गए हैं तो आपके साथ आई हुए होए तो आपके साथ क्या लाइब चमतकार है, जब से मैं हाया हूं तब से अब हमारे घर में मतलब जो पहले जो दिक्कत थी अब उससे पूरा आराम है पूरा आराम है तो क्या किया महाराज ने ऐसा जो आपकी समझ्षाइश अब खतम होती चली जा रही है यह जो जल है इस जल का भी हमने साख साख चमतकार देखा है अच्छा है क्योंकि एक इंसान ब्योस हुआ था अब उस पर क्या हवा का चक्कर था क्या था अब भूइं है यह जिल मुह में डालते ही तुरंफ खुत महा है तुरंफ श्यान बीददा था अब लोगों का पूरा विश्वास बना हुआ है मनोना थाम में एवा पहले मेरे साख मेरे मेरे साथ मुझे इस काम को सोच्टा है तो यह उल्टा होता था और जब से मैं बना अपने अप कैसा हो तो मज़ा लगता नहीं कि मैं करता हूँ सब कुस पोजिटिव हो गए एक बार की रटना है परमार मेरे साथ में अपनी फोर्फिलर से जा रहा था डूटी के लिए तो कब से कम लब सो की आसपास की स्वीड थी अचानक से एक साड आ गया था मतलब रास्ते में और मेरा दिमाख जो बिलकूल डाइवर्ड हो गया था उससे हडिया था परन्तु एक दम अचानक जैसे नजदिगाया बैसे ही गाड़ी ये दम रुकी अचानक ही प्रेकों पर चल गया गाड़ी रुखी तो तो मुझे ऐसा लगा कि बावा ने आके बचावी यह तो बहुत बढ़ी गटना हो जाता है अपूरी तरह से समर पर तो मनोना था मेरे साथ पर्शो की है मैं गाड़ी में मतलब थेली से आम लेकर के गाड़ी में रख रहा था तो भी पीछे से एक साण आया और मेरे मतलब बहुत तेज करके सीन मार दिया अब वो सकता है सीधा भी लग जाता तो जादे नुक्सान हो तो पर थोड़ा फिर्चा हो के लगा तो जिससे केवल थोड़ लेख शबाना द्व लेकर लेकर शे उसका सीधा लग जाता तो पता नहीं क्या होता तो पूरी तरह से आप समर पर मनोना झाराज में पूरा विश्वास है आप महिने महीने में आता है जरूर हो आट बढ़िया है तो बोलिए हारे के सहारे के मनोना झाम की शयाम प्यारे के कि बिच्व जम्हां पस्थ कर दो ओनुछ सबांत आई तो पूरा विश्वास बना हुआ है zob आडवो कुछ भी आए केम भी अउनके प्रेवारा द Werk सिर्च भी जो कुछ भी कर आतिती तो बोली चेवं द्धान घांघ हां पिर में दूसरी पार आई हो इंए घोट भुटे झाड मेहिं थी एच पांस साल बाद आपको प्रेग्मेंची है और आपको ओवरी की गाण्ट भी गाए वोगी तो महंजी ने ऐसा क्या किया है बस गुरुजी ने मेरे सिर पे हाथ रखा और जल दिया मुझे केवल आशिरबार दिया और चमतकारी स्याम जल दिया और आपका कल्यार हो गया है और मेरे हजबन ड्रिंग करते थे और इन्होंने ब्रुकुल भी त्याग दिया कहते हैं इंसल्ट होती है ड्रिंग भी न अच्छा नहीं लगता है बहुत जाना ही हम पर रिसान दे बाबा जी मेरे माराई मानव जात्यार है आज कल्यूब के समय में माहनव जाती का कल्यार के लिए मारे परंपुज महराज ने जनव लिया है और पूरी मानव झाल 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 झाल